तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं जो सैमसंग थर्टी एस में, सैमसंग के ए थर्टी एस में जो नवंबर का अपडेट आया था, उस नवंबर के अपडेट में क्या नए चेंजेस या क्या नए फीचर्स आए हैं, उस फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं, कैसे आप उसको यूज़ कर पाएंगे, कैसे आपको उसको फायदा होने वाला है, तो उसके बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। और अभी तक आपने मेरी सैमसंग ए थर्टी एस की जो अपडेट के बारे में बताया था नवंबर की, वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहां से उसको देख सकते हैं दोस्तों। आगे चलते हैं, मैं एक एक फीचर्स का डिस्क्राइब करके बताऊंगा दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा ही देखिएगा तो आप समझ पाएंगे दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
बताया आपको नए फीचर्स बताने वाला हूँ, तो उसके लिए चलते हैं अपन कॉल सेटिंग में। कॉल में जाने के बाद आपको जाना है रिसेंट्स के ऑप्शन पे, यानी यहाँ पर जाना है आपको सेटिंग के ऑप्शन। जो सबसे पहला जो अपडेट है या सबसे पहली जो फीचर्स है वो है मिनी पॉपअप को लेके। आपने देखा होगा जब नया अपडेट आया था यहाँ पर मिनी पॉपअप का ऑप्शन आ गया, पहले पॉपअप था फिर मिनी पॉपअप का ऑप्शन आ गया। अब इसमें एक नया फीचर जोड़ दिया गया है जिसका नाम है, अगर आप मिनी पॉपअप पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा कीप कॉल इन पॉपअप, मतलब अगर आपका कॉल उठेगा तो कॉल भी का भी डिस्प्ले भी इतना ही मिलेगा आपको। तो उसके लिए मैं एक स्क्रीनशॉट आके इसके साइड में लगा के आपको बताऊंगा दोस्तों, आप देख लीजिएगा, बिल्कुल सेम जैसा आपको दिख रहा है वैसा आएगा। उससे होता क्या था, कभी अगर आपने पॉपअप लगा के रखा है और कॉल पिकअप करते थे, कॉल पिकअप करने के बाद होता क्या था, पूरी की पूरी कॉल विंडो आगे आ जाती थी और आपका जो काम है जो आप कर रहे होते थे वो बैकग्राउंड में चले जाता था। पर अब कीप इन कॉल पॉपअप से क्या होगा, अगर आप कॉल को उठा लेंगे तो कॉल उसी उसी रेशो पे ही चलेगा जिसमें पॉपअप आता है, उसी में कॉल पिकअप हो जाएगा और वहीं टाइम चालू हो जाएगी और जो आपका काम है वो चलता रहेगा। तो फर्स्ट अपडेट यही था दोस्तों। तो दूसरा अपडेट है वो भी मतलब जितने भी अपडेट आए हैं अभी नए फीचर्स ऐड हुए हैं पूरी कॉल सेटिंग को लेके ही हैं, पूरी कॉल सेटिंग से रिलेटेड है। तो दूसरा अपडेट है या दूसरा फीचर है उसके लिए आपको आपको यहाँ जाना है रिसेंट कॉल्स में, यहाँ पर जाएंगे थ्री डॉट्स में, तो यहाँ सबसे पहले ऊपर आपको मिल रहा है कॉल टू शो का। पहले क्या होता था, अगर आपको फिल्टर लगाना होता था कि मिस कॉल, मिस कॉल या आपको रिसीव कॉल या आउटगोइंग कॉल देखना तो आपको बड़ी तकलीफ होती थी उसको ढूंढने के लिए। अब आपको यहाँ सबसे ऊपर ही ऑप्शन मिल गया कॉल टू शो का। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलने वाला है सिम वन, सिम टू, आप चाहते हैं miss call, rejected call, outgoing call या इनकमिंग कॉल आप पर्टिकुलर देख सकते हैं। पहले ये यहाँ पर नहीं आता था। उसके बाद जो तीसरा अपडेट है दोस्तों यहाँ पर है शो मैसेज का, आपको तीसरे नंबर में दिख रहा होगा शो मैसेज का ऑप्शन। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्या होगा, अब आपको मैसेज भी मैसेज की डिटेल भी दिखाएगा कि आपके किस किस के मैसेज आए हैं और कित क्या क्या कितने टाइम पे आए हैं और कौन सी सिम पे आए हैं, सब आपको यहाँ पर दिखेगा। पहले यहाँ मैसेज की डिटेल नहीं आती थी, पहले मैसेज की डिटेल करने के लिए आपको सिर्फ मैसेज में जाके ही देखना पड़ता था। अब ये नए लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर आ चुका है, आप चाहें तो ये हाइड भी कर सकते हैं, अब ये हाइड हो जाएगा। जो नीचे चौथा ऑप्शन, जो चौथा आपको फीचर्स है वो है रिकॉर्डेड कॉल का। पहले अगर आपको रिकॉर्डेड कॉल देखना होते थे आपको क्या करना होता था, या तो आपको उसमें वॉइस मैसेंजर पे जाना पड़ता था या फाइल मैनेजर पे जाके देखते थे। अब आपको करना क्या है, सिंपल यहाँ रिकॉर्डेड कॉल पे क्लिक करेंगे तो सारे रिकॉर्डेड कॉल आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तो ये भी लेटेस्ट अपडेट में आया। पहले क्या होता था, आपको यहाँ जाना होता था सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद जहाँ से आपने ये ऑन करा है उस फीचर में जाके ही आपको यहाँ रिकॉर्डेड कॉल दिखते थे। अब वो वहाँ पर आपको शॉर्टकट दे दिया गया, आप डायरेक्ट वहाँ से देख सकते हैं।
तो आगे नया फीचर है वो है नीचे उसके देख रहे हैं आप रिकॉर्ड कॉल के नीचे टोटल कॉल टाइम का ये ऑप्शन भी नहीं आता था, अब यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। अब यहाँ पर आपको पर्टिकुलर सिम के आप देख सकते हैं कि इस सिम पे आपने लास्ट कॉल कितने मिनट का करा था, आउटगोइंग कॉल अभी तक कितने कर सकते हैं इस सिम पे, मतलब अभी तक जब से मोबाइल आपने फॉर्मेट मारा है या फिर जब से आपने चलाया है, जब से आपने कितनी कॉल करी है। आप देख सकते हैं इनकमिंग कॉल, आउटगोइंग कॉल और वॉइस कॉल, ये ऑल कॉल का आपको ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पर आप सिम टू पे जाएंगे तो पूरी सिम टू की डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर आपने वॉइस कॉल कितनी करी, वीडियो कॉल कितनी करी, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिलने वाली है जो कि पहले नहीं आती थी। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों, यहाँ पर दिख रहा है आपको ओपन टू लास्ट व्यू। इसका मतलब क्या है, जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे उसके बाद होगा क्या, अगर आपने यहाँ पर इसको, अगर आपने यहाँ से इसको बंद भी कर दिया, आपने अगर कॉल, कॉल वाले ऑप्शन को या बोल सकते हैं इसको बैकग्राउंड से आपने डिलीट भी कर दिया रिसेंट कॉल से भी, जब भी आप इसको खोलेंगे वो वही विंडो ओपन करेगा जहां आपने क्लोज करा है। ये भी एक अच्छा फीचर है, अगर आप चाहते हैं कि बार बार ढूंढना ना पड़े तो आप उसको सेट कर दीजिए और ये वहीं से ही ओपन होगा। तो ये लेटेस्ट अपडेट थे, या कुछ नए चेंजेस या नए फीचर्स ऐड किए गए थे आफ्टर नवंबर अपडेट के, जो मुझे लगे दोस्तों। अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ और भी फीचर्स ऐड किए हुए हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपको इसमें कौन सा फीचर ऐड अच्छा लगा तो वो भी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। तो थैंक यू दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।